जब नौकरी मिलेगी तो क्या होगा? आपके दिमाग में भी यही क्वेश्चन आता होगा ना कि आज तो नौकरी है, लेकिन आज से 20 साल बाद, 30 साल बाद क्या होगा? जब हम रिटायर हो जाएंगे तो हमारी आय कैसी होगी? आमदनी, आमदनी बहुत मैटर करता है ना। लेकिन दोस्तों अगर मैं आपको यह बताऊं कि इन सभी प्रश्नों का आंसर है एनपीएस। एनपीएस का मतलब होता है National Pension Scheme. इस योजना के तहत दोस्तों आपको हर महीने कुछ पैसे इन्वेस्ट करने होते हैं। रिटायरमेंट की उम्र 60 साल मानी जाती है। तो सरकार ऐसे में क्या करती है दोस्तों कि जब आप रिटायर हो जाते हैं तो सरकार आपके सामने दो विकल्प रखती है, या तो आप एक मुश्त पैसा ले लीजिए या फिर आप हर महीने कुछ कुछ करके जो भी आपकी आय होगी हर महीने के हिसाब से उसके हिसाब से आप पैसे लीजिए। स्वागत है आपका इंडियन मनी डॉट कॉम में, मैं हूं Neha Dubey. दोस्तों बता दें कि एनपीएस से जब आप पैसे निकाल लेते हैं रिटायरमेंट के बाद या फिर आप थोड़ा बहुत पैसे छोड़ देते हैं अपने अकाउंट में, तो जो भी आपका पैसा बचा रहता है तो उस स्कीम के तहत आपको एक एन्युटी प्लान लेना पड़ता है। उस एन्युटी प्लान के तहत दोस्तों आपको किसी बीमा कंपनी को पूरा रुपया देना होता है, जिसके बाद बीमा कंपनी आपको लाइफ टाइम, मतलब जब तक आपका जीवन है तब तक आपको हर महीने या फिर हर साल जो भी ऑप्शन आपने चूज किया होगा उसके हिसाब से आपको वह पेंशन देती रहेगी। मान लीजिए दोस्तों कि अगर आपको या फिर जिसने भी लिया है उसको कुछ हो जाता है कल को, उदाहरण के तौर पे मैं आपको समझा दूं कि मान लीजिए आपने बीमा कंपनी को 10 लाख रुपए दिए, 10 लाख रुपए पर आपका 6% का ब्याज लगा, तो दोस्तों उसके बाद क्या होगा कि कंपनी आपको सालाना 60,000 रुपए देगी, या फिर आपने मान लीजिए कि ऑप्शन चूज किया मंथली का, तो आपको मंथली कम से कम वो 5,000 रुपए देगी, मतलब आपको 5,000 रुपए का आय होगा मंथली। अब आप सोच रहे होंगे दोस्तों कि एनपीएस में किस तरीके का खाता खुलवाएं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एनपीएस में कई तरह के खाते आते हैं। यह आप पर निर्भर करता है कि आप किस तरीके का खाता खुलवाते हैं या फिर आप किस एनपीएस के तहत आते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि चार तरीके के होते हैं। पहला खाता जो होता है वह होता है केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए, दूसरा खाता होता है राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए, तीसरा खाता होता है निजी क्षेत्र के कर्मचारियों के लिए और चौथा खाता होता है आम नागरिकों के लिए। दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि एनपीएस में कैसे खाता खोलें, तो मैं आपको बता दूं कि एनपीएस में खाता खोलना बहुत ही आसान है। लेकिन इसके लिए पहली बात ध्यान में रखने वाली यह है कि अगर आप एनपीएस में अकाउंट खोल रहे हैं दोस्तों, तो एक इंसान एक ही अकाउंट खोल सकता है, जिसके बाद उसको पीआरएएन नंबर मिलेगा, मतलब कि परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर। यह अकाउंट नंबर पोर्टेबल होगा। कभी आप शिफ्ट करते हैं अपना एनपीएस तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत ही इजीली आपका अकाउंट शिफ्ट भी हो जाएगा। और तीसरी बात यह दोस्तों कि आप अपना अकाउंट किसी भी बैंक में खोल सकते हैं, आप चाहें तो आधार की मदद से भी अपना अकाउंट खोल सकते हैं। एनपीएस में दोस्तों दो तरह के अकाउंट होते हैं, पहला होता है एनपीएस टीयर 1 और दूसरा होता है एनपीएस टीयर 2। अब आप सोच रहे हो कि मैं कैसी पहेलियां बुझा रही हूँ, तो बहुत ही आसान सा बात है।
कि एनपीएस टीयर वन में क्या होता है कि वह आपके रिटायरमेंट के लिए होता है। आप इसमें रिटायरमेंट के तहत अपने पैसे डाल सकते हैं, निवेश कर सकते हैं। और जो आपका एनपीएस टीयर टू है वह आपका म्यूचुअल फंड जैसा होता है, मतलब आप इसमें हर महीने पैसे डाल सकते हैं, लेकिन आप जब चाहें तब इसमें से पैसे अपने निकाल भी सकते हैं। दोस्तों, आप चाहें तो खाता खोलने के बाद निवेश करने का तरीका भी बदल सकते हैं। निवेश करने के कई सारे विकल्प हैं, जैसे कि इक्विटी फंड में पैसा निवेश कर सकते हैं आप, चाहे तो आप सरकारी बॉन्ड्स में पैसे निवेश कर सकते हैं और चाहे तो आप कॉर्पोरेट फंड्स में भी पैसे निवेश कर सकते हैं। इसके लिए आप फंड मैनेजर का भी चयन कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि एनपीएस के तहत आपको टैक्स में छूट भी मिलती है। सरकार ने इसमें टैक्स छूट का भी प्रावधान कर दिया है। साथ ही मान लीजिए कि आपके घर में कोई इमरजेंसी केस हो जाता है, मान लीजिए आपकी तबीयत खराब है या फिर घर में किसी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, या फिर आप घर बना रहे हैं, आप मकान बना रहे हैं, या फिर आप कुछ नया कंस्ट्रक्शन करना चाह रहे हैं, कुछ भी, तो ऐसे इमरजेंसी केसेस में आप चाहें तो अपने एनपीएस से पैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी एनपीएस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें। अगर आप इसके बारे में और अधिक जानना चाहते हैं या फिर किसी अन्य इन्वेस्टमेंट प्लान्स के बारे में जानना चाहते हो, जैसे कि म्यूचुअल फंड, स्टॉक मार्केट या फिर किसी अन्य कोर्स के बारे में भी जानना चाहते हो, जैसे कि मधुमक्खी पालन, हस्तशिल्प कला, खेती किसानी, तो इसके लिए आप हमारे Financial Freedom App को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही नीचे दिए गए लिंक पर भी क्लिक करके आप हमारे Financial Freedom App को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Get wise, break free.